तो आज हमारा नर्मदा रिट्रीट, नर्मदा रिसोर्ट से चेकआउट है। यहाँ से निकलकर हम जा रहे हैं mandu, मांडवगढ़। कहते हैं मानसून में मांडवगढ़ का नज़ारा जो है वो एक बार ज़रूर देखना चाहिए। तो अब हम mandu जा रहे हैं। अगर बारिश हुई तो वो नज़ारा भी देखेंगे, अगर बारिश नहीं हुई तो उसके बगैर का नज़ारा भी देखेंगे। So be with us, we are car Musafir Mamta and Munjal. तो चेकआउट करके mandu जाने से पहले हम अहिल्या फोर्ट में आए लबूस काफ़े पर गए। ये अहिल्या फोर्ट में एक लबूज करके काफ़े है जो काफ़ी पॉपुलर है। अगर आप फोर्ट में घूमने आते हैं और भूख लगी है तो आप यहाँ आकर कुछ नाश्ता वाश्ता कर सकते हैं, चाय कॉफ़ी पी सकते हैं। ये काफ़े का नाम लबूज कैसे रखा गया उसके बारे में भी हमें यहाँ के एक कर्मचारी ने बताया।
जो महाराज के जो एक तरह से जो अंदर काम करते हैं उनका नाम है लक्ष्मण दादा, पर उनको प्यार से जो महाराज उनको लबू करके पुकारते थे। तो वो बहुत मतलब उनको प्यार और प्रेम मिला है उनसे, तो उन्हीं के आज ये गाड़ी है जो वहाँ सामने उन्हीं की लगी और उन्हीं के नाम से ये आज एक होटल जिसे रेस्टोरेंट है, एक लबूश कैफ़े है, जो आज उन्हीं के नाम से मतलब ये अभी जो महाराज ने उनका रखा हुआ है।
अच्छा, उन्हीं की याद में ये स्कूटर यहाँ पे रखा है।
ये स्कूटर रखा हुआ है, चलाते थे, यस।
ये स्कूटर वो चलाते होंगे।
और ये स्कूटर के अलावा दूसरी गाड़ी को हाथ नहीं लगाते थे।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो यहाँ के जो महाराज है उनके खास मित्र थे लबूज, जो कि उसका जो अकाउंटिंग वगैरह देखते थे। उनकी मृत्यु के पश्चात उनकी याद में यहाँ पे ये लबूज काफ़े बनाया गया है। तो काफ़ी अच्छी जगह है, अगर आप आते हैं यहाँ पे तो ज़रूर एक बार मुलाकात करनी चाहिए।
और फिर maheshwar को बाय बाय करते हुए हम निकले मांडवगढ़ mandu जाने के लिए, जो कि हिंदुस्तान का दिल, मध्य प्रदेश की सबसे बेहतरीन और पिक्चरेस्क जगह है। mandu धार से करीबन 35 किलोमीटर की दूरी पर बसा है। निमाड़ रीजन के विंध्याचल रेंज में 634 मीटर की ऊंचाई पर होने के कारण और उसकी दूसरी तरफ नर्मदा नदी होने के कारण ये फोर्ट काफ़ी समय तक सबसे सुरक्षित फोर्ट रहा है। पुराने समय में इस फोर्ट में सिर्फ उत्तर दिशा से ही पहुंचा जा सकता था, जिसमें पहले आलमगीर गेट, भंगी गेट, बाद में दिल्ली गेट और फिर गढ़ी गेट से होते हुए आप mandu पहुंच सकते हैं। तो हम भी mandu पहुंच गए हैं और एंट्री पर ही 50 रुपये देकर आपको पार्किंग का टिकट लेना पड़ेगा, फिर होगी आपकी एंट्री।
तो फाइनली हम mandu पहुंच गए हैं। हमारा वैसे जो स्टे है वो मालवा रिसोर्ट में है, पर एक दिन हमारा बुकिंग नहीं हो पा रहा था, तो अभी हम होटल रानी रूपमती में एक दिन के लिए ठहरे हैं। यहाँ से भी व्यू जो है पीछे की तरफ आप देख सकते हैं, पूरी वैली है और बहुत ही खूबसूरत व्यू है। तो अभी हम शाम के टाइम पे जहाज़ महल आए हैं। यहाँ पर अभी शाम को 7 बजे light & sound show होता है, तो वो देखेंगे ताकि हमको थोड़ा हिस्ट्री भी पता चल जाए और जब कल सुबह हम पूरा mandu की सैर करें तो ज़्यादा बहुत कन्फ्यूजन भी ना हो। वैसे गाइड तो हमने रखा है, पर फिर भी light & sound show देखने का मज़ा भी अलग ही होता है। एंट्री के लिए आपको 100 रुपये का टिकट लेना होगा।
अंदर खाने की चीज़ अलाउड नहीं है, पानी अलाउड है।
अंदर खाने की चीज अलाउड नहीं है, पानी अलाउड है।
7:15 बजे शो चालू होगा।
7:15 बजे शो चालू होगा।
तो ऐसा माना जाता है कि सबसे पहले यहाँ दुर्ग का निर्माण यानी कि फोर्ट का निर्माण 10वीं शताब्दी में राजा भोज ने करवाया था। राजा भोज की राजधानी जो थी वो धार में थी। यहाँ पर कई सारे जैन मंदिर हुआ करते थे और वे सारे मंदिर मंडप के आकार के थे और इसीलिए उस जमाने में इसे मंडप दुर्ग कहा जाता था। बाद में इसे mandu या मांडव नाम मिला। फिर 1401 से यहाँ मालवा के सुल्तानों ने राज किया और कई सारे मॉन्यूमेंट्स बनवाए और mandu भारत का सबसे दर्शनीय स्थान बन गया। वैसे mandu को 3 हिस्सों में डिवाइड किया जाता है, the central village group, royal enclave group और Rewa kund Group. और थोड़ी इंतज़ार के बाद light & sound show शुरू हुआ।
बुंदेलखंड के ठीक नीचे, विंध्याचल पर्वतों के ऊपर और बाएं, गुजरात और मेवाड़ के दाएं बसा मध्य भारत का यह हिस्सा मालवा कहलाता है। कोई नगर, कोई कोट पूरे मालवा में अपनी सुंदरता, अपने स्थापत्य, अपनी संस्कृति, अपने संस्कारों, अपने संगीत और अपनी शामों के लिए अगर जाना जाता है तो वो है mandu. बर्फीले ऊंचे पठार से 1000 फुट नीचे नर्मदा की अप्रतिम हरी भरी घाटी को निहारते तालाबों, झीलों, महलों, मंडपों, मकबरों, मस्जिदों से सजी पत्थर पर तराशी एक खूबसूरत कविता का नाम है mandu. 555 ईस्वी से ही इस स्थान पर जैन हिंदू प्रतिमाओं, गुफाओं, मंदिर और मंडपों के अवशेष मिलते हैं।
1542 में जब शेरशाह सूर सल्तनत पर काबिज हुए तो उन्होंने शुजा खान को अपना नायब सूबेदार बनाकर mandu भेजा। शुजा खान के बाद उनका बेटा मलिक बैजाद mandu की गद्दी पर बैठा। तेजी से अपने मुखालिफ लश्करों पर बाज की तरह झपटता था, इसलिए लोगों ने उसका नाम ही रख दिया बाज बहादुर। पीपल के पुराने पेड़, बूढ़े बरगद के वृक्ष, खोरसानी इमली के अमर दरख्तों के साथ साथ अनंत काल से बहती नर्मदा ने मालवा को पैदा होते और mandu को बनते देखा है। आप भी फिर आइएगा जरूर, हिंदुस्तान का दिल आपका इंतजार करेगा।
तो कुछ इस तरह आज का दिन पूरा हुआ। अब इंतज़ार है कल सुबह का और हमारे इनक्रेडिबल इंडिया के mandu को घूमने का। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।